नमस्कार दोस्तों, स्कूल व्याख्याता की जो परीक्षाएं हैं विभिन्न विषयों के आरपीएससी द्वारा आयोजित, वो समापन जो है उनका हो चुका है लगभग, केवल फिजिकल एजुकेशन वाले विषयों को अगर छोड़ दें तो। अब विद्यार्थियों का एक बहुत बड़ा प्रश्न उनके दिमाग में बार बार चल रहा है और बार बार यूट्यूब पर सर्च कर रहे हैं और अपना टाइम जो है वो मैनेज नहीं कर पा रहे हैं आगे वाले टारगेट के लिए। पहले ये सोच रहे हैं कि मेरिट कितने रहेगी, अगर कोई ऐसा एक्यूरेट बता दें तो आनंद आ जाए। और एक साइकोलॉजी इसमें दोस्तों ये भी होती है कि क्योंकि देखो हम तो इस दौर से गुजरे हैं ना, तो इसलिए कई विद्यार्थी कहते हैं कि आप एकदम वो बातें बताते हो जो हमारे मन की है। इसका कारण ये कि हम भी एक परीक्षार्थी के रूप में बहुत सारे जो है आरपीएससी ने आ, हमारी परीक्षाएं ली है या एक तरह से बहुत सारे उतार चढ़ाव देखने को मिले हैं, तो वही बातें होती है, मानव मन वही है, कंपटीशन वही है। तो होता क्या है कि मान लो किसी व्यक्ति के, किसी विद्यार्थी के उदाहरण के लिए मान लेते कि पहले पेपर में चालीस सही हो रहे हैं और दूसरे वाले में एक सौ दस हो रहे हैं, अब उसके एक सौ पचास सही हो रहे हैं। अब उससे आप पूछेंगे ना मेरिट, वो कहेगा लगभग एक सौ पचास, एक सौ पैंतालीस, एक सौ पचास के आसपास जा सकती है। अब जिसके एक सौ तीस हो रहे हैं मान लो दोनों पेपर की मिला के, वो मेरिट को कैसे भी करके उतार चढ़ाव करके लगभग एक सौ तीस के आसपास ले आएगा। एक सौ सत्तर बन रहे हैं, उसको भी ये डर है कि हो जाएगा या नहीं होगा, शायद एक सौ पैंसठ सत्तर जा सकती है। तो कारण क्या है, हम अपनी एक संतुष्टि के लिए मेरिट को वहीं ले जाके छोड़ते हैं जहां अपने बन रहे हैं उसके आसपास, क्यों एकदम श्योर तो कह नहीं सकते ना कि उसके आसपास। अब दोस्तों पहले जैसा आप जानते हैं, यानी कि मैं कोई नई बात बता रहा हूँ, आप जानते हैं मगर फिर भी हम उस बात को कर रहे हैं कि जैसे पहला पेपर है उसमें फ़िलहाल ये कर रखा है कि उसमें आपके तीस क्वेश्चन सही होने चाहिए। तो पहली बात तो मेरिट के अंदर वही विद्यार्थी है जिनके तीस सही है, मगर ये एकदम एक्यूरेट सही नहीं है। जिसके मान लो बत्तीस है वो भी किस्मत ख़राब हो तो नीचे जा सकता है, जो उसके सही हो रहे हैं वो डिलीट हो जाए कल को, खुदा न खास्ता। जिस विद्यार्थी के अट्ठाईस हो रहे हैं और अभी वो निराश हो गया है, उसका भी भाग्य चमक सकता है, मान लो उसके जो गलत थे वो डिलीट हो जाए, ठीक है ना, या अंक बार बढ़ जाए, मान लो पाँच क्वेश्चन डिलीट हो गए, भगवान नहीं करें दो हो गए, तीन हो गए, किसी कारणवश मान लो हो गए, अब तो दो क्वेश्चन डिलीट हो गए, तीन हो गए, तो अंक बार बढ़ गया ना, तो उसके कुल मिलाकर साठ अंक बन गए कैसे भी करके, ठीक है। तो यहाँ पे एक तो पहली बात कि अट्ठाईस से बत्तीस वाला दोनों ही जो है असमंजस में है, पूरी तरह से सेटिस्फाई नहीं हो सकते पूरी तरह से। तो वो है जो पैंतीस क्रॉस है, चालीस क्रॉस है, उसको कोई टेंशन नहीं है कि दो हट जाओ तीन हट जाओ, कोई टेंशन नहीं। तो हम नॉर्मली अगर हम देखें तो पहला जो पेपर है ग्यारह तारीख को हुआ, वो उसके बाद में 15 को हुआ, उसके बाद में 17 को हुआ। इससे हल्का सा ये कठिन था और इससे हल्का सा ये कठिन था। जैसा कि सुनने में आया, जैसा कि मुझे भी थोड़ा महसूस हुआ कि थोड़ा सा कठिनाई का इस तरह का ज़्यादा, फिर इसका ज़्यादा। अब इसके पीछे रीज़न क्या हो सकता है? रीज़न तो देखो पेपर बनाए उन्होंने, किस हिसाब से उनका क्या सिस्टम रहता है। फिर भी यहाँ आर्ट वाले सब्जेक्ट वाले जैसे विद्यार्थी है, क्योंकि इसमें इतिहास, भूगोल, राजस्थान जीके उसका भी रहता है, तो यहाँ पॉलिटिकल हिस्ट्री, जियोग्राफी वाले वो विद्यार्थी है, थोड़ा सा एक दो कठिन रहेगा तो भी कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो इस चीज़ को ज़्यादा कवर कर लेते हैं। साइंस वाले विद्यार्थी हैं तो उनके साइंस के भी क्वेश्चन कम आए, गणित का ज़रूर रहा इसमें, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना, क्योंकि यहाँ तो सब्जेक्ट वाइज अलग अलग ग्रुप है। तो मेन बात यह है कि एक तो आपका वर्ग क्या है वो भी मायने रखता है। ई डब्ल्यू एस है, जनरल है, ओ बी सी है, एस सी है, एस टी है, महिला है, महिला में भी फिर विडो है, डाइवर्सी है, क्या स्थिति है, दिव्यांग है, एक्स सर्विसमैन है, तो वहाँ सब चीज़ें। मगर बेसिक जो शर्त थी चालीस परसेंट वाली, वो आप कवर कर रहे हैं क्या, पहली बात। अब जिसके मान लो पैंतीस से लेके चालीस पहले पेपर में सही है, वो तो एक अच्छी स्थिति है, बेहतर स्थिति है। चालीस प्लस है, चालीस से पैंतालीस रेयर केस में मिलेंगे, मिलेंगे, हालांकि ऐसा नहीं मिलेंगे नहीं, पचास वाले भी मिल सकते हैं जो कोई टॉप रैंक में आएंगे हो सकता है। तो चालीस से पैंतालीस जो वो बेस्ट स्कोर है, तो उनके तो पहले पेपर के तो ये मान लो कि बहुत शानदार गया उनका। अब सब्जेक्ट की बात करें, अब कोई इतना कोई बहुमुखी ये नहीं है कि मैं सारी चीज़ों का सभी सब्जेक्ट का बता दूंगा। एक बेसिक चीज़ की हम बात कर रहे हैं कि सब्जेक्ट जो है, अब सब्जेक्ट का भी दोस्तों ज़रूरी नहीं कि हर बार, अब जैसे पिछली बार पॉलिटिकल की बहुत कम गई या किसी विषय की मान लो बहुत ज़्यादा गई तो इस बार भी उतनी जाएं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। पेपर का लेवल एग्जामिनर पर निर्भर करता है। अगर टफ बना देता है, क्वेश्चन इतने गहनता से निकाले हैं कि फिर आपका उसका उत्तर दे ही नहीं पाएंगे, तुक्का लगाएंगे तो गलत जाएगा। तो वहाँ पर ये नहीं सोचें कि पिछली बार मेरिट मान लो अगर तीन सौ दस रही हिंदी की, तो अब इस बार तो कंपटीशन और बढ़ गया है, यूट्यूब पे इतना पढ़ा रहे हैं, इतना चल रहा है, तो इस बार तो तीन सौ बीस जाएगी, फिर अगले साल तीन सौ चालीस जाएगी। ऐसे ऐसा नहीं है दोस्तों, पेपर के ऊपर निर्भर है। पेपर कठिन आ गया तो चाहे कितना ही कोई पढ़ाओ मेरिट कम जाएगी। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे, अटेम्प्ट करेंगे तो गलत हो जाएगा, तो नेगेटिव में आ जाएंगे। तो इसलिए पिछली बार से तुलना करने की बजाय पेपर का लेवल क्या था ये निर्भर करता है कि मेरिट कितनी रहेगी। अब नॉर्मली अगर अपन सेफ स्कोर देखें, नॉर्मली एक बेसिक तौर पे पेपर अगर मान लो ठीक ठाक आया हो तो एक सौ पचास में से एक सौ पचास क्वेश्चन जो है उसमें से अगर आपके नब्बे से लेके सौ सही हो रहे हैं, वो पहले पेपर वाली मैं बात कर रहा हूँ, ज़रूरी नहीं है कोई विद्यार्थी इधर तीस है उधर एक सौ बीस कर रहा है, कोई वहाँ सौ पे रह गया इधर पैंतालीस ले आया, तो वो चीज़ें हैं। मगर दोनों में अगर अच्छा बैलेंस है तो वो टॉप रैंक में, अच्छी रैंक में आएंगे। सिलेक्शन तो मान लो कई बार एक तरफ कम एक तरफ ज़्यादा हो, पलड़ा इधर उधर तो भी बैलेंस करके वो सिलेक्शन हो जाता है।
मगर टॉप रैंक वाले जो विद्यार्थी है उनके दोनों तरफ ही बैलेंस शानदार रहेगा, तभी वो स्थिति बनेगी। कई कई बार ये पहला पेपर भी बहुत बड़ा कल्याण कर देता है, क्योंकि सब्जेक्ट में कुछ कुछ सब्जेक्ट में दौड़ एक सी हो जाती है, पेपर ज़्यादा ईजी आ जाए तो या ज़्यादा टफ आ जाए तो, दोनों ही स्थितियों में। तो नॉर्मली एक ये जो स्कोर है नॉर्मल पेपर के हिसाब से तो ये अच्छा है। अब रही बात विषयवार, इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति, ये सब तो दोस्तों तय तब होगा जब आप अपना कमेंट करके अपना स्कोर बताएंगे, तब पता चलेगा, वो भी ईमानदारी से काट के माइनस करके। एग्ज़ाम से जब हम निकलते हैं ना तो कहते हैं 130 किए हैं और कोई 5-7 गलत हो सकते हैं, 130 मान लो, 125 मान लो सही है, 120। हकीकत क्या होती है, जैसे जैसे आप की मिलाते हैं, पहले कोचिंग्स वाले की मिलाते हैं, लगभग लगभग सटीक बैठती है, फिर भी 2-3 सवाल, जैसे आपने फर्स्ट पेपर की कोचिंग्स की की मिलाई है, फिर भी आरपीएससी की जो की आएगी उसमें कम से कम 2 या 4 नंबर आपके घटेंगे या बढ़ेंगे। किसी के घटेगा 1 नंबर, किसी के 2, किसी के 3, किसी के 2 बढ़ेगा, किसी के 4 बढ़ेगा, मतलब 2 सवाल तो इधर उधर हो ही जाते हैं। 150 सवाल है तो वहाँ 3-4 सवाल का भी फ़र्क आ जाएगा, डिलीट भी हो जाएगा, करेंगे कि नहीं करेंगे डिलीट उन पर निर्भर है। तो आप 130 मान के चलते हैं ना दोस्तों, जैसे जैसे घर पे आते हैं ये कम होते जाते हैं, और जैसे जैसे की आती है कोचिंग की और कम हो जाते हैं। जैसे आरपीएससी की आती है तब तक तो लगभग आप पेपर को एकदम पूरा कर देते हैं, एकदम पेन when चला के, तो तब तक और कम हो जाते हैं। अब 130 में से मान लो 20 गलत हो गए तो पीछे बचे 110, फिर उन 20 के और कट गए तो लगभग 104-5 पे आ गया ना वही विद्यार्थी। तो पहले जो मेरिट बातें कर रहा, मान लो कि 125 सही हो जाएंगे लगभग एग्जाम से बाहर निकलते हैं, तो वही अब 104 पे आ गया, 20 कम हो गए ना। तो ऐसे क्या होता है कि चीज़ों में जो है वो कमी आ जाती है। तो पहले जो मेरिट के अनुमान लगते हैं वो बहुत हाई होते हैं, धीरे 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 कम हो जाते हैं, जैसे जैसे लोगों से बात करते हैं, मिलाते हैं क्वेश्चंस, उस हिसाब से थोड़ा सा इसमें फ़र्क आ ही जाता है। तो अब मेरा आपसे ये कहना है दोस्तों कि ये जो मेरिट वाले चक्कर में आप ज़्यादा मत पड़ो। क्यों? क्योंकि कहीं पर भी कोई भी आपको एकदम 100% नहीं कह सकता कि बस रेस्ट करो, अब तो आराम करो, किताबों को बंद करके रख दो और बस मौज करो, ऐसा कोई नहीं कहेगा। क्यों? क्योंकि अभी आपके सामने समय कहाँ है। सेकंड ग्रेड का एग्ज़ाम है, संस्कृत शिक्षा विभाग में फर्स्ट ग्रेड का है, उसके बाद में रीट मेंस है, और जो व्यक्ति बेरोजगार है जिसको नौकरी लगनी है तो वो तो सारे एग्ज़ाम ही देगा। किसी का केवल टारगेट ही स्कूल व्याख्याता था तो उसके सामने भी संस्कृत वाले भी चुनौती है। किसी का टारगेट केवल सेकंड ग्रेड है मगर फर्स्ट ग्रेड दे दिया और तैयारी सेकंड ग्रेड की कर रहा था, सिलेक्शन यहाँ भी हो सकता है, क्योंकि वो आपका ओवरऑल तैयारी पेपर करने का एग्ज़ाम हॉल का भी 4-5 नंबर वो भी मायने रख देते हैं कि एग्ज़ाम हॉल में आपने किस हिसाब से अटेम्प्ट किया। तो दोस्तों मेरा ये कहना है कि आप वहीं पे सेफ मान के चलो कि आपका पहला पेपर जो है वो आप लगभग 30 क्रॉस कर गए तो ये तो एक बहुत बड़ा आपने ये मान लो उपलब्धि हासिल कर ली, क्योंकि पेपर इसी टाइप का था कि कई बार बिगड़ जाता है दोस्तों।
केवल राजस्थान जीके के पाँच सात सवाल सरल दे दिए, कोई खुश हो जाए कि अरे पेपर तो बड़ा इजी है, उन पाँच सात सवालों को देखे दस सवालों को, ऐसा नहीं है। गणित को देख लो, अंग्रेजी को देख लो, हिंदी को देख लो, विज्ञान को देख लो, सभी जो चीज़ें हैं वो घुमाई हुई थी। तो उस हिसाब से बात यह है दोस्तों कि हम मेरिट की बात कर रहे थे, सटीक मैंने नहीं बताई है क्योंकि मैं कोई ऐसा कोई जादूगर तो हूँ नहीं। माफ़ी चाहता हूँ कोई विद्यार्थी बुरा कमेंट नहीं करें। मेन बात लॉजिकली यही है दोस्तों कि सब्जेक्ट की पहला पेपर में कितने हुए, दूसरे में कितने हुए, आपका वर्ग क्या है, कैटेगरी क्या है, किस हिसाब से, वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें मायने रखती है। तो आप इन चीज़ों में ज़्यादा समय नहीं गंवाएं, ठीक है। संतुष्टि के लिए एक आधा वीडियो देख लो, मगर अब आप वापस अगली तैयारी में जुट जाओ। एक विद्यार्थी का क्रम ही ये है कि जो है वो बिना फल की इच्छा किए, अब ये जो आपने कर लिया निपट गया, आपका भाग्य उन गोलों के रूप में वहाँ लोक हो गया, उसको आप भूल जाइए। परिणाम आना है उस दिन अपने आप एक खुशी लेकर आएगा, और तब तक आप वापस जो अगला लक्ष्य है उसमें आप जुट जाइए, और जब तक रुकना नहीं है जब तक कि लक्ष्य प्राप्ति नहीं हो जाए। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।